Iqoo Z6 44W या फिर आप लोग बोल सकते हो Vivo T1 44W, ये दोनों ही फ़ोन आपको सेम मिलता है, तो इन दोनों फ़ोन को हम साथ में ही समेट लेंगे। बाकी इन दोनों फ़ोन का हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं Infinix Zero 20 के साथ, एंड मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि कौन सा आप लोग के लिए बेस्ट फ़ोन रहने वाला है इन दोनों फ़ोन में से। वैसे ना इस बार मैं बोल सकता हूँ काफ़ी अच्छी टक्कर है, मतलब दोनों ही फ़ोन के भाई अपने अपने प्लस पॉइंट है, तो बढ़िया वाला सीन रहने वाला है। बाकी ना मतलब मज़ा आ जाएगा आप लोग को वीडियो में, इतना बोल सकता हूँ। चलो गाइस, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जिन दो फोन का कंपैरिजन करने वाले हैं उन दो फोन का नाम मैं आप लोगों को शुरुआत में बता चुका हूं। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर लेना, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब करते हैं इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं अपने iQOO Z6 44W के डिस्प्ले एंड डिज़ाइन की। तो इस फोन में आपको एक कॉम्पैक्ट साइज़ का पैनल मिलता है, 6.44 इंचेस का फुल एच डी प्लस का OLED panel, standard 60 hertz के रिफ्रेश रेट के साथ, वाटर ड्रॉप नॉच के साथ। बैक साइड आपको प्लास्टिक के मिलते हैं एंड बैक साइड में आपको तीन कैमरे मिलते हैं। वहीं बात करते हैं अपने Infinix Zero यानी कि Infinix शून्य दो शून्य की। इस फोन में आपको स्लाइटली बड़े साइज़ का पैनल मिलता है, 6.7 इंचेस का फुल एच डी प्लस का ओलेड पैनल, 90 हर्ट्ज़ के हाई रिफ्रेश रेट के साथ। तो इधर आपको रिफ्रेश रेट थोड़ा सा अच्छा मिल जाता है, ये वाला प्लस पॉइंट अपना Infinix पे जाता है। बाकी सेम इस फोन में भी आपको वाटर ड्रॉप नॉच टाइप मिलती है, सेम बैक साइड आपको प्लास्टिक की मिलती है, बैक साइड में आपको सेम तीन कैमरे मिलते हैं, मतलब तीन कैमरे मिलते हैं। नंबर की बात कर रहा हूँ, वैसे नंबर की बात नहीं कर रहा, मेगा पिक्सल की। एंड डिज़ाइन दोनों ही फोन का मैं आपको बैक साइड से शो कर रहा हूँ, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ कि आपको डिज़ाइन वाइज कौन सा फोन अच्छा लग रहा है। अभी बात करते हैं अपने iQOO Z6 44W के कैमरे की। तो इस फोन में आपको बैक साइड में तीन कैमरे मिलते हैं, बट काम का आपको एक ही मिलता है, क्योंकि जो आपको प्राइमरी कैमरा मिलता है आपको 50 मेगापिक्सल का मिलता है, दो दो मेगापिक्सल के आपको बेकार से कैमरा मिल जाता है, वही मैक्रो एंड डेप्थ सेंसिंग के लिए। फोन से आप लोग मैक्स फुल एच डी के अंदर वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे एंड उसी के साथ आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलेगी। वहीं Infinix के कैमरे भाई इस बार जोरदार दिया, मतलब इस फोन में आपको बैक साइड में तीन कैमरे मिलते हैं, प्राइमरी कैमरा आपको 108 मेगापिक्सल का मिलता है, प्लस 13 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड मिलता है, तो अल्ट्रा वाइड बहुत ज़्यादा तगड़ा दिया है। दो मेगापिक्सल का आपको मैक्रो शॉट भी मिलता है। फोन से आप लोग मैक्स फोर के रिकॉर्डिंग कर पाओगे, जो काफ़ी ज़्यादा सही चीज़ है। एंड उसी के साथ आपको सिक्सटी साठ साठ मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है ओ I S के साथ, फोर के रिकॉर्डिंग के साथ। तो वीलॉगिंग वालों या फिर रील वालों या फिर यूट्यूब शॉर्ट वाले या फिर यूट्यूबर्स, आप लोगों के मजे टाइप आ, मतलब आप लोगों का अगर बजट है पंद्रह सोलह हज़ार का, तो आप लोगों के लिए एक बेस्ट फ़ोन मिल चुका है। अगर आप लोगों की प्रायोरिटी सेल्फी है तो भाई मज़ेदार मज़ा टाइप आ जाएगा आपको। तो अभी चल लेते हैं प्रोसेसर डिपार्टमेंट की तरफ। तो अपने iQOO Z6 44W के साथ शुरुआत करते हैं। इस फोन में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 680 का प्रोसेसर, जो कि आपका एक सिक्स एन एम का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, एड्रीनो का छः सौ दस का आपको जी पी यू मिलता है। वहीं बात करते हैं अपने Infinix Zero 20 की, तो इस फोन में आपको मिलता है मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी नाइन का प्रोसेसर, जो कि आपको एक सिक्स एन एम का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, मान लीजिए फिफ्टी सेवन का आपको जी पी यू मिलता है। प्रोसेसर की बात हम लोग थोड़ी आगे करते हैं, मैं वहाँ पर आपको डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि दोनों ही फोन में आपको काफ़ी सारी चीज़ें सेम मिलती है, बट स्टिल दोनों ही फोन के प्रोसेसर में आपको फ़र्क मिलता है। तो वो चीज़ मैं आपको आगे, आगे जाके बताता हूँ कि कौन से फ़ोन का प्रोसेसर ओवर शेडो करता है कौन से फ़ोन के प्रोसेसर को, तो ये चीज़ हम आगे जाके बात करते हैं। बाकी बात करते हैं बैटरी की, तो अपने iQOO Z6 44 watt के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, टाइप सी का पोर्ट मिलता है, फ़ोन आपकी 44 वोट की। हाँ, जब से हम सुन रहे हैं 44 44 वोट, तो अब वो आ चुकी है। तो फ़ोन आपकी 44 वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको 44 वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। वहीं बात करते हैं अपने Infinix Zero 20 की, तो इस फोन में आपको थोड़ी सी कम बैटरी मिलती है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की, जो मैं बोलूँगा एक दिन के हिसाब से ठीक है, क्योंकि आपको processor six N M based मिलता है, तो एक दिन का बैटरी बैकअप आप लोगों को ईजिली मिल जाएगा। टाइप सी का पोर्ट मिलता है, फोन आपकी फोर्टी फाइव वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको फोर्टी फाइव वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। तो एक वोट की आपको ज़्यादा फास्ट चार्जिंग मिलती है अपने Infinix के फ़ोन में। तो ये चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ फोर्टी फोर वोट का कॉम्बिनेशन अच्छा लगा या फिर चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी के साथ फोर्टी फाइव वोट का कॉम्बिनेशन अच्छा लगा, ये चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मेरे को दोनों ही कॉम्बिनेशन अच्छे लग रहे हैं, मतलब ऐसा कोई इशू नहीं है, क्योंकि दोनों ही फ़ोन से मैं एक दिन का बैटरी बैकअप ईजिली निकाल लूँगा, तो उधर मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बाकी बात करते हैं अपने iQOO Z6 44 watt के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इस फोन में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिल जाएगा, L P D four X आपको रैम टाइप मिलेगी, यू एफ एस टू पॉइंट टू का स्टोरेज टाइप मिल जाएगा, डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट मिलेगा, Android twelve out of the box मिल जाएगा, फन टच यूआई मिल जाएगा, चार सौ नौ की पीपीआई मिल जाएगी, स्कोर सेंसेशन की आपको प्रोटेक्शन मिलेगी, वन एट्टी टू ग्राम का आपको फोन मिलेगा, एट पॉइंट फोर एम एम की थिकनेस के साथ थोड़ा सा मोटा फोन आपको मिलता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट्स का मिल जाता है, फेस अनलॉक का ऑप्शन मिलता है एंड उसी के साथ आपको वन एट्टी हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स रेट मिलता है। वहीं बात करते हैं अपने Infinix Zero 20 की, तो इस फोन में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिल जाता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट्स का मिल जाता है, फेस अनलॉक का ऑप्शन मिलता है, बेसिक आपको सारे सेंसर मिल जाएंगे, स्टीरियो स्पीकर मिल जाएगा। तो कई सही चीज़ है, मतलब अपने iQOO Z6 44 watt के अंदर स्टीरियो स्पीकर नहीं है, तो इस फोन के अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर मिल जाते हैं। बाकी आपको डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट मिलता है, थ्री नाइन्टी थ्री की पीपीआई मिल जाती है, फ़ोन आपको वन नाइन्टी सिक्स ग्राम का मिलता है, एट एम एम की थिकनेस के साथ, Android twelve out of the box मिल जाता है एंड इधर आपको एक्सओएस ट्वेल्व पॉइंट ओ मिलता है। बात करते हुए रेट एंड प्राइस की, तो अपना iQOO Z6 44 watt के अंदर आपको एट जी बी की रैम वन ट्वेंटी एट जी बी की रोम मिलती है सत्रह हज़ार पाँच सौ के प्राइस में। वहीं अपने Infinix Zero 20 के अंदर आपको एट जी बी की रैम वन ट्वेंटी एट जी बी की रोम मिलती है सोलह हज़ार के प्राइस पे। तो अभी हम लोगों ने ना भाई इस फ़ोन के बारे में तो बात कर ली कि भाई किस फ़ोन में क्या चीज़ मिल रही है, कितने प्राइस में मिल रही है, बट अब रियल चीज़ पे चलता है कि भाई कौन सा फ़ोन हमें लेना चाहिए, किस फ़ोन में हमें क्या प्लस पॉइंट मिलता है, क्या नेगेटिव पॉइंट मिलता है, इस चीज़ के बारे में बात करते हैं। वैसे उस पॉइंट पर जाने से पहले अगर आप लोग को Freestyle Rap सॉन्ग सुनना पसंद है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा मेरे दूसरे चैनल का, वहाँ पर आप लोग विजिट कर सकते हो। एंड अगर आप लोगों का कुछ भी डाउट वगैरह तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो, वहाँ पर मैं आपको ऑन the spot reply कर दूंगा। अभी चलते हैं अपने वीडियो की तरफ कि कौन सा फ़ोन कहाँ पर आगे निकलता है। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले की, तो अगर आपको एक कॉम्पैक्ट साइज़ का पैनल चाहिए तो Iqoo आप लोग के लिए एक अच्छा हो जाता है, क्योंकि फ़ोन में आपको सिक्स पॉइंट फोर इंचज़ का पैनल मिलता है, तो एक कॉम्पैक्ट पैनल मैं इसको बोलना चाहूँगा अगर मैं इसको Infinix से कंपेयर करता हूँ। बट ओवरऑल भाई डिस्प्ले के अंदर मैं Infinix को ग्रैब करना चाहूँगा क्योंकि नाइन्टी हर्ट्ज़ का हाई रिफ्रेश रेट मिलता है, तो काफ़ी सही चीज़ है। बाकी बात करते हैं कैमरे की, तो कैमरा वाइज भी Infinix ने भाई बढ़िया वाला काम करा है। एक सौ आठ मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा, थर्टीन मेगा पिक्सल की सेल थर्टीन मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, तो ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करी है। एंड सिक्सटी मेगापिक्सल की आपको सेल्फी मिलती है ओ I S के साथ, तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी होती है। तो Infinix इस बार आगे निकल रहा है डिस्प्ले के अंदर एंड यहाँ पर आपके कैमरे के अंदर भी। बाकी बात करते हैं प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर के अंदर भी अपना Infinix का फ़ोन आगे निकलता है। जी नाइन्टी नाइन का प्रोसेसर काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है, तो डेफिनेटली अगर आप लोग की प्रायोरिटी थोड़ी बहुत गेमिंग वगैरह भी आती है तो आप लोग अपने Infinix की तरफ जा सकते हो। बट अपने Iqoo Z6 के साथ आपको ये बेनिफिट मिलता है कि इस फ़ोन के अंदर आपको U F S two point two का स्टोरेज टाइप मिलता है, तो सिक्स एट्टी के प्रोसेसर के साथ U F S two point two का स्टोरेज टाइप एक अच्छा कॉम्बिनेशन बना देता है। बाकी बात करते हैं बैटरी की, तो दोनों ही फ़ोन के अपने अपने प्लस पॉइंट है। जैसे कि Infinix के फ़ोन के अंदर आपको फोर्टी फाइव वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है एंड फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। वही अपने Iqoo के फ़ोन के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, जो आपको थोड़ा सा बैटरी बैकअप एडिशनल प्रोवाइड कर देगी। बट दोनों ही फ़ोन से आप लोग एक दिन का बैटरी बैकअप ईजिली निकाल लोगे, आपको उधर कोई भी दिक्कत नहीं होगी। वही बात करते हैं अपने Infinix के फ़ोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो ये फ़ोन आपको थोड़ा सा पतला मिलता है अगर मैं इसको Iqoo Z6 से कंपेयर करता हूँ तो, क्योंकि ये फ़ोन आपको एट एम एम की थिकनेस के साथ मिलता है। वहीं अपना Iqoo Z6 phone है वो आपको लाइट इन वेट मिलता है, क्योंकि ये फ़ोन आपको वन एट्टी टू ग्राम का मिलता है अगर मैं इसको Infinix से कंपेयर करता हूँ तो। देखो मैं आपको क्लियर कट बताता हूँ, अगर आप लोग थोड़े से ब्रांड कॉन्शियस हो तो आप लोग अपने Iqoo Z6 forty four watt या फिर Vivo T one forty four watt की तरफ जा सकते हो। अदरवाइज़ आप लोग एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट की तरफ देख रहे हो तो आप लोग को Infinix मिल जाता है, क्योंकि Infinix का फ़ोन भाई इस बार बहुत तगड़ा है, मतलब सही काम करा Infinix वालों ने। हाँ, एक चीज़ और मैं हाईलाइट करना भूल गया था, अपना जो Iqoo Z6 forty four watt है, इस फ़ोन के अंदर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, वहीं आपको Infinix के फ़ोन के अंदर साइड माउंटेड मिलता है। तो अगर आप लोग एक ऐसे यूज़र हो जिसको भाई एक ब्रांड वैल्यू वाला फ़ोन चाहिए एंड जिसको भाई एक अंगूठे वाला फ़ोन यानी कि अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए, तो वो लोग बंदे जा सकते हैं अपना Iqoo की तरफ। वहीं Infinix में उन लोगों को सजेस्ट करूँगा जिनको एक प्राइस के हिसाब से अच्छी स्पेसिफिकेशन मिल जाए, तो वो लोग अपने Infinix के फ़ोन की तरफ जा सकते हैं। बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ कि आपको इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन अच्छा लगा, आप लोगों का क्या कहना है इन दोनों फ़ोन के बारे में, चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, चाहो सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर लो, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम भी फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली किसी बढ़िया ओ पी ओ जी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।